स्वागत है आपका दोस्तों हमारे यूटूब चैनल पे जिसमें हम आपको रोजाना ऐसे हेल्थ टिप्स बताते हैं जिससे आपकी लाइफ और हेल्थ तौनों इंप्रूव होती हैं दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं एक बहुत ही उम्दा फेस मास्क जिसे आप नीम और बेल के पत्तों से ही बना सकते हैं जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि बेल पत्त्त में खुट के बहुत सारे गुड़ो होते हैं और नीम में ही बेलपत्र हमारी तुच्छा को ना किवल साफ करता है बलकि उसमें खुश्पू तथा फ्रेशनेस का भी एहसास दिलाता है उसी तरह नीम के कीटानु रोधक उपियोग तथा उसका एंटी बैक्टीरियल तथा दाद, खाज, खुजली को दूर करने की प्रवर्ती के कारण बहुत ही जादा इस्तमाल किया जाता है भारत में तो आएए हम शुरू करते हैं सबसे पहले इस फिस पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा मठ्था यह आपके पास मठ्था उपलब नहीं है तो आप दही का भी इस्तिमाल कर सकते हैं बेसन बेसन मठ्था और यह यह जो पाउडर है दोस्तों यह मैंने नीम और बेल के पत्तों को समान अन्रपात में सुखा कर पीस लिया है तो आएए शुरू करते हैं सबसे पहले हम लेंगे बेसन लग लग दो चमश पीसन उतनी ही मात्रा में दो चमश नीम और बेल के पत्तों का पाउडर जो मैं इसमें डालिया है अब हमने यह मठ्था पाने मठ्थी की उतनी ही जरूवत है जिससे हमारा यह लेव है वह ना ज्यादा गाड़ा हूँ और ना ज्यादा बहता हुआ यह यहां मिक्स कर रहे हूं मैं अच्छे से मिक्स कर दिया है इस लेव को आपको अपने चेहरे पर 15-20 मिनट तक लगाए रखना है उसके बाद सुखने उपर ठंडे पानी से आप इसको दो दें जैसे कि आप जानते हैं के बेल पर्त जो होता है वो ठंडा होता है और नैच्रल ही खुश्पूदायक होता है जो हमारी तच्छा को ना केवल साफ करता है बलकि उसको डेपली क्लीन्स या शुद्ध भी करता है उसी तरह से नीम का पाउडल जो नीम होता हो वो तो आप जानते हैं नैच्छरली केडराउन में आशक होता है परने वाले तमाम तरीकी के बैक्टीरिया और अलग अलग तरीकी के इंफ्रेक्शन को पूरी तरह से रुपता है इस लेप को लगाने से ना केवल आपका चहरा कांती में वा ओजवान होगा बलकि अलग अलग तरीकी के चम रोगों से भी आपको मुक्ती मिलेगी उमीद है दोस्तों आपको हमारे ये ज्यान वर्दक वीडियो पसंद आया